Hello friends, welcome back to this new video and today I'm going to share with you two phrasal verbs, run into and run after. So video को start करते हैं and please watch and listen very carefully क्योंकि आपको भी sentences बनाने हैं वीडियो के end में। तो वीडियो को start करते हैं और हमारा first phrasal verb है run into. So run into means to enter by running, यानी कि दौड़ करके अंदर जाना। किसी बिल्डिंग के अंदर, किसी घर के अंदर या कहीं पर भी अगर आप दौड़ करके अंदर जाने की बात करते हैं तो हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे एग्जांपल देखते हैं, they ran into the building, they ran into the building मतलब वो दौड़ करके कहाँ गए, बिल्डिंग के अंदर गए। एक और एग्जाम्पल है, she ran into her house मतलब वो अपने घर के अंदर कैसे गई, दौड़ करके गई। तो इस सेंस में आपका इसका यूज़ करना है। इसका एक और यूज़ होता है किसी व्यक्ति वस्तु से अचानक मिल जाना, मतलब इट मीन्स कि if you are meeting someone और समथिंग बाय चांस, अगर आप किसी चीज़ से मिल रहे हैं, किसी व्यक्ति से मिल रहे हैं या किसी चीज़ से मिल रहे हैं, when you are not expecting, मतलब आप कोई चीज़ का एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे बट आप उनसे मिल गए। अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। The first example is I ran into my friend at the park, मतलब मैं अपने फ्रेंड से कहाँ मिली, पार्क में मिली। मैंने वो एक्सपेक्ट नहीं किया था बट वो हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, I have run into trouble in my job. अब सपोज़ कि मुझे एक अच्छी जॉब लगी है और मैंने एक्सपेक्ट किया था कि मुझे वहाँ पर सब कुछ अच्छा अच्छा होगा, राइट, बट वहाँ पर क्या है, मुझे बहुत सारे डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ रहा है जो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो इस सेंस में आप इसका यूज़ करते हैं। तो आई होप कि आपको रन इन टू का मीनिंग समझ आ गया है। अब हम बात करते हैं रन आफ्टर की। Run after means to chase someone और समथिंग, मतलब किसी चीज़ का या किसी व्यक्ति का, किसी पर्सन का, किसी चीज, भी चीज़ का पीछा करना, इसके सेंस में इसका यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं। The dog is running after the car, मतलब जो डॉग है वो किसका पीछा कर रहा है, कार का पीछा कर रहा है। एक और एग्जाम्पल है, I will not run after you all your life, मतलब मैं जीवन भर तुम्हारे पीछे नहीं भागूंगा या नहीं भागूंगी। तो इस सेंस में हम इसका यूज़ करते हैं, पीछा करना या पीछे पड़ जाना। अब फ्रेंड्स, मैंने आपके साथ टू phrasal verbs शेयर किए हैं एंड आई होप कि आपको समझ आ गया है। Now you also have to make some sentences and write down in the comment below. So अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.